हेलो दोस्तों, आप दिख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के जो है फोर्थ सेमेस्टर के बीए प्रोग्राम और बीकॉम प्रोग्राम के बहुत सारे मेल और फीमेल दोनों स्टूडेंट के पास में जो है एक मैसेज भेजा जा रहा है कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस जो है ये 10 मार्च से जो है स्टार्ट होने वाली है और इसी को लेके जो है एसओएल की तरफ से जो है शेड्यूल भी जो है रिलीज कर दिया गया है। तो आखिर जो है ये ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करने का आखिर क्या मकसद है, आज हम ये बताने वाले हैं। और क्या आप जो है आपकी ऑफलाइन क्लासेस जो है नहीं स्टार्ट किया जाएगा या फिर अगर स्टार्ट किया जाएगा तो ये कब स्टार्ट होगा, तो आज हम इसके ऊपर में भी चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों एसओएल के फोर्थ सेमेस्टर के बहुत सारे स्टूडेंट के पास में जो है एक मैसेज भेजा जा रहा है कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस जो है ये 10 मार्च से जो है स्टार्ट होने वाली है और इसी को लेके जो है आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड में जो है क्लासेस का शेड्यूल भी जो है रिलीज कर दिया गया है। तो दोस्तों इसी को लेके बहुत सारे छात्र जो है कंफ्यूज हो रहे हैं और बार-बार हमसे यही पूछ रहे हैं कि क्या अब जो है हमारी ऑफलाइन क्लासेस जो है नहीं होगी या फिर जिनके जिन छात्रों का जो है ऑफलाइन क्लासेस जो है चल रही है तो क्या अब जो है उन्हें ऑफलाइन क्लासेस जो है नहीं मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको साफ-साफ क्लियर कर दूं कि जिन छात्रों का जो है अभी ऑफलाइन मोड में जो है क्लासेस चल रही है तो वो जो है ऑलरेडी अपनी कॉलेज जाके जो है क्लासेस ले सकते हैं, लेकिन जिनकी क्लासेस जो है नहीं चल रही थी, जिनके पास में जो है मैसेज नहीं भेजा गया था, तो उनके लिए जो है ये ऑनलाइन क्लासेस जो है स्टार्ट कर दिया गया है, जो कि आपके अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में जब आप लॉगिन करोगे तो क्लासेस का शेड्यूल भी जो है आपको देखने को जो है मिल जाएगा। तो अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में जो है ज़रूर लॉगिन कर ले और यहाँ पे जो है सबसे ऊपर में ही आप देख सकते हो click here for online classes and schedule. तो यहाँ से आप जो है अपना शेड्यूल जो है डाउनलोड कर सकते हो और देख सकते हो कि आपकी क्लासेस जो है कब कब है। और यहीं से जो है आपको माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप जो है उसी के द्वारा जो है आपकी ये जो है ऑनलाइन क्लासेस होगी। तो ये क्लासेस जो है ज़रूर ज्वाइन करें। बाकी इसका मकसद क्या था अब मैं जो है ये बता देता हूँ डिटेल में। तो दोस्तों एसओएल की तरफ से इस बार जो है सिर्फ तीन ही सेंटर जो है अलॉट किया गया है स्टूडेंट के लिए। इससे पहले ये होता था कि डीयू के रेगुलर कॉलेज में जो है एसओएल के छात्रों के लिए जो है 20 से 25 सेंटर जो है अलॉट किया जाता था, जिसमें जो है सैटरडे और संडे को जो है आपकी ऑफलाइन मोड में जो है क्लासेस होती थी। लेकिन इस बार जो है नहीं शुरू किया गया है, सिर्फ तीन ही सेंटर जो है अलॉट किया गया है एसओएल की तरफ से, जो कि एसओएल के नॉर्थ कैंपस है एसओएल ऑफिस, दूसरा जो है एसओएल के साउथ कैंपस है एसओएल ऑफिस, और तीसरा जो है केशवपुरम में जो है ये सेंटर जो है अलाउड किया गया है। बाकी जगह आपके जो है क्लासेस नहीं हो रही है। और इसी वजह से खासकर जो बीए प्रोग्राम है और बीकॉम प्रोग्राम है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ते हैं, तो जिनको जो है क्लासेस देना जो है संभव नहीं था, तो इसलिए जो है उनकी ऑनलाइन ही क्लासेस जो है स्टार्ट किया गया है, ऑफलाइन मोड में जो है नहीं किया गया है। तो इसीलिए जो है हो सकता है कि आपका जब जिन छात्रों का अभी जो है रेगुलर मोड में क्लासेस चल रही है उसकी ख़त्म होगी, तब जो है हो सकता है कि आपको जो है ऑफलाइन मोड में जो है क्लासेस कुछ जो है मिल जाए पंद्रह से बीस दिन, लेकिन ये भी जो है अभी कंफर्म नहीं है।
अगर होगा तो ये देंगे और नहीं होगा तो नहीं देंगे। तो ये जो है इनकी मर्जी है। तो इसलिए मेरा सजेशन यही है कि जो भी छात्र हैं फोर्थ सेमेस्टर के, चाहे वो बीए प्रोग्राम के हो या फिर बीकॉम प्रोग्राम के, वो जो है आप ऑनलाइन क्लासेस जो है लेना स्टार्ट कर दे। क्योंकि अगर आप ऑनलाइन क्लासेस भी जो है नहीं लोगे तो आप जो है बिल्कुल भी जो है पढ़ नहीं पाओगे और आप जो है तैयारी नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपके एग्जाम जो है मई जून में वो जो है होंगे ऑफलाइन माध्यम से। तो इसलिए जो है मेरा सजेशन यही है कि आप जो है ऑनलाइन क्लासेस भी जो है लेना स्टार्ट कर दो। बाकी जब भी ऑफलाइन क्लासेस को लेके कोई अपडेट होगा या फिर जो है कोई बताया जाएगा कि आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही है, तो हम आपको जो है वीडियो के माध्यम से जो है ज़रूर सूचित करेंगे। बाकी यही है कि एसओएल प्रशासन जो है बार बार ये जो है वीडियो के माध्यम से यही कहता है स्टूडेंट को, या फिर Twitter पे उन्होंने यही शेयर करते हैं कि हम जो है सभी छात्रों को जो है ऑफलाइन मोड में जो है क्लासेस दे रहे हैं, एसओएल के नॉर्थ कैंपस हो, साउथ कैंपस हो या फिर जो है केशवपुरम में। लेकिन उनका जो है साफ साफ ये झूठ जो है दिखता है कि किस तरह से है। अब जो है छात्रों के पास में बार बार जो है यही मैसेज भेजा जा रहा है कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस जो है स्टार्ट किया जा रहा है। तो इससे जो है पोल पट्टी भी जो है एसओएल प्रशासन का जो है खुल जाता है। बार बार प्रिंसिपल जो है वीडियो के माध्यम से यही कहते हैं कि हम जो है सभी छात्रों को अच्छी क्लासेस दे रहे हैं, सभी छात्र जो है खुश हैं और अपनी क्लासेस जो है अच्छे से ले रहे हैं, कोई भी छात्रों को दिक्कत नहीं है। लेकिन ये साफ साफ देख सकते हैं कि ना तो अभी तक छात्रों के पास में जो है स्टडी मटेरियल जो है उपलब्ध करवाया गया है प्रिंटेड फॉर्म में, तो इसी को लेकर जो है ठीक से ना तो उन्हें जो है क्लासेस का सिलेबस पता है, तो इसी को लेकर जो है छात्र जो है कंफ्यूज रहते हैं। और उनकी एग्जाम जब ऑफलाइन माध्यम से लिया जाएगा तो हो सकता है कि बहुत सारे छात्र जो हैं एग्जाम में एक तो हिस्सा नहीं ले पाएँ और हिस्सा ले भी पाएंगे तो वो जो है फेल भी जो है हो सकते हैं या फिर जो है बहुत ही घटिया मार्क्स जो है हो पाएंगे, क्योंकि एसओएल किस तरह प्रकार से जो है आपको शिक्षा दे रहा है वो जो है आपको खुद ही जो है पता है। तो ये जो है आप पोल भी खोलें एसओएल प्रशासन का बार बार, और जो भी वीडियो वो डालते हैं उसमें कमेंट करके उनसे जो है उनकी पोल खोलते रहें कि आपका जो है ये झूठ बोलना जो है बंद करें, हमें ना तो स्टडी मटेरियल मिलता है ना ही ऑफलाइन क्लासेस मिल रहा है। तो इसी को लेके ये वीडियो था, तो उम्मीद है कि आपको जो है समझ में आ गया। बाकी और भी कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें डायरेक्ट जो है Instagram पे पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। बाकी और भी कोई सवाल है तो कमेंट करके भी जो है बता सकते हो। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।